एक कहानी सुनाता हूँ, ध्यान से सुनना। मेरा नाम सोहन है, ठीक है, मान लो, और आ, मैं आप लोग के जगह पे हूँ। मुझे मैथ्स बिल्कुल नहीं आती, ठीक है। आ, मैंने जो है मैथ्स को सिर्फ क्लास टेन तक पढ़ा है, या फिर हो सकता है उसके बाद मैंने पढ़ा भी है तो एकदम फेल हो जाता था, एकदम बिल्कुल कमज़ोर बच्चा था अपना मैथ्स में। अब एक दिन क्या हुआ कि पापा ने मुझे बहुत मारा और बोला कि भाई तुमको तैयारी करनी है बैंकिंग एग्जाम्स की। अब मैं फंस गया, मुझे एग्जाम की तैयारी करनी है बैंकिंग की, और बैंकिंग में आती है मैथ्स, और मेरी मैथ्स एकदम है छत्तीस का आंकड़ा, तो मैं क्या करूँगा? तो मैं आपकी जगह होता हो जगह होता तो मैं क्या करता, मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले मैं एक दिन बैठ के सोचूंगा कि अगर मुझे बैंकिंग में देखो जाना है ना, और मुझे बैंकिंग की तैयारी करनी है, और मैथ्स चूंकि आती है उसमें, और मेरी मैथ्स तो वीक है, तो मुझे कहीं ना कहीं उन बच्चों से ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी जो कि लगातार तैयारी कर रहे हैं और जिनकी मैथ्स मुझसे काफ़ी अच्छी है ऑलरेडी, ठीक है। प्लस दूसरी चीज़ कि चूंकि मेरी मैथ्स वीक है तो मुझे मैथ्स में ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा as compare to other subjects. ये बात आपको समझ में आ रही है, ठीक है। सबसे पहले मैं ये प्लान करूँगा कि मुझे करना कैसे है। तो जो मेरा डेली शेड्यूल होगा ना, सबसे पहले मैं उसमें टाइमिंग बढ़ा दूंगा मैथ्स की, कम से कम चार घंटे मैं मैथ्स को देने वाला हूँ, ठीक है। अब देखिए ये जो पूरी तैयारी होगी ना, इस तैयारी के चार फेज हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला फेज जो होगा इसका बेसिक फाउंडेशन मजबूत करना। आपको कुछ नहीं आता, आपका बेसिक फाउंडेशन मजबूत करवाऊंगा। दूसरा क्या होगा आपका कि दूसरा, आपने जब बेसिक फाउंडेशन मजबूत कर लिया तो उसका अब क्वेश्चंस को जल्दी कैसे करना है, टफ क्वेश्चन को, हर टाइप ऑफ क्वेश्चन को देखना है, तो वो होगा। तीसरा आपका होगा प्रैक्टिस, और चौथा आपका होगा मॉक्स और फाइनल एकदम टच, ठीक है। तो ये चारों मेथड मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ। जल्दी देखना, छोटी सी वीडियो है। आप चाहे तो इस वीडियो को 1.5 या फिर बढ़ा के और देख लेना किसी भी स्पीड पे, लेकिन वीडियो को पूरी देखना, ठीक है। और वीडियो के एंड में मैं आपको कुछ बुक्स वगैरह भी दूंगा। कल मैंने जैसे कि प्रॉमिस किया था आपको गिव अवे करने का, मैं बुक्स भी दूंगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, ठीक है। अब देखिए सबसे पहली चीज़ स्टार्ट करते कैसे करोगे आप। आ, मुझे पता है कि आपको कुछ नहीं आता, मतलब मुझे कुछ नहीं आता अभी मैथ्स में। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, आप तैयारी जब स्टार्ट करते हो तो आप क्या करो, दो काम सबसे पहले करो। एक बैंकिंग का कोई भी एग्जाम आप देने जा रहे हो तो उसका एक कोई भी पेपर का उठा के ऐसे मॉक लगा लो। मॉक लगाने से ये पता चलेगा अभी आप किस पानी में हो, कुछ आता भी है कि एकदम जीरो हो, नील बटे सन्नाटा। दूसरा आपको क्या करना है कि आपको सबसे पहले सिलेबस डाउनलोड कर लेना है। मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, आपको दिख जाएगा। SBI PO का या फिर जो भी आप एग्जाम देने जा रहे हो बैंकिंग का, उसका आपको सिलेबस पता होना चाहिए। सबके बैंकिंग एग्जाम सिलेबस सेम होते हैं कि क्वांट में आता क्या क्या है, ठीक है। अब जब आपको ये चीज़ें सारी पता चल जाएंगी तो मैं आपको अब बता रहा हूँ कि उसके बाद आपको करना क्या है कि जब भी आप क्वांट की तैयारी करते हो ना, आपको दो चीज़ पे काम करना होता है। एक तो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग और एक होता है स्पीड। बिना स्पीड के बैंकिंग एग्जाम का प्री आपका निकलेगा नहीं, और बिना कॉन्सेप्ट के आपका मेंस नहीं निकलेगा।
कॉन्सेप्ट में सर किसी के कॉन्सेप्ट मजबूत करना है? कॉन्सेप्ट में आपको बेसिकली पाँच से छः अर्थमेटिक चैप्टर्स पे काम करने हैं। कौन कौन से चैप्टर सर? मैं हमेशा बोलता हूँ profit and loss, percentage, time and work, time speed distance, simple interest, compound interest, mixture, aggregation, average, ये जो पाँच छः चैप्टर्स हैं इन पे आप काम करो। कहाँ से करोगे बेसिक पे काम? बेसिक के लिए इंडिया में सबसे बेसिक बुक उठा लो, वो है एनसीईआरटीज। मैंने आपको पिछले बार सेवन्थ एट्थ की एनसीईआरटीज बोला था, आप में से बहुत से लोग बोल रहे सर वो समझ में नहीं आया, उसमें उसमें ग्रामर और वो उसमें ज्योमेट्री ज़्यादा दी हुई है। आपको वो जो चैप्टर्स आते हैं ना कंपेयरिंग क्वांटिटीज वाला, उन चैप्टर्स को आप लगाओ। एक पोस्ट, एक चैप्टर आता है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट प्रोपोर्शन, उनको लगाओ। आपको पहले बात तो बेसिक फंडा क्लियर करना है कि ये होता क्या है, फॉर्मुलेस तो पता चले, प्रॉफिट परसेंटेज होता क्या है, ये चीज़ें आपको पहले पता होनी चाहिए, तब जाके आपका एग्जाम निकलेगा। ठीक है, तो ये सारा जो झामताम है ये आप खत्म कर लो एटलीस्ट टेन टू फिफ्टीन डेज के स्टार्टिंग में। फिफ्टीन डेज में अगर आपने एनसीईआरटी वाला पोर्शन खत्म कर लिया तो अब हम आ जाएंगे अपने सेकंड स्टेज पे, और उसमें आपको करना है दो चीज़। अभी तक जो आपने पढ़ा था वो एक होता है एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट, ठीक है, वो तो किसी को भी आता हो जो कि टेंथ पास करके निकला है। लेकिन आपको बैंकिंग एग्जाम में आगे जाना है तो आप फास्ट कैसे करोगे? तो आपको हर क्वेश्चन का फास्टेस्ट ट्रिक पता होना चाहिए कि कितनी तेज तरीके से कर सकते हो आप, ठीक है। उसके लिए आप क्या करोगे, उसके लिए मैंने आपको पहले ही बताया था, आज फिर बता रहा हूँ, राकेश यादव की क्लास नोट्स ले लो या फिर अमर सर का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लो, किसी एक को पकड़ लो और जितने भी ये चैप्टर्स आपने पढ़े हैं उन चैप्टर्स का एक एक इंडिविजुअल चैप्टर्स खोल के देखो कि वो कैसे कर रहे हैं। आप अगर बुक से कर रहे हो, नोट से कर रहे हो, तो उस नोट्स में चैप्टर उठाओ। मान लो आपने प्रॉफिट लॉस उठाया तो प्रॉफिट लॉस के लगभग पचास से साठ क्वेश्चन होंगे या फिर ज़्यादा होंगे, जो भी है। तो पचास साठ क्वेश्चन बहुत तरह तरह के होते हैं और हर क्वेश्चन को वो कैसे कर रहे हैं शॉर्टेस्ट वे में, वो करने का तरीका आदत डालो, वो तरीका आपको पता होना चाहिए। जब टीचर को देखो, सर को देखो कि अमर सर कैसे कर रहे हैं, वो मन में कैसे कर लेते हैं, कैसे इस क्वेश्चन को जल्दी कर लेते हैं, क्या तरीका वो फॉलो कर रहे हैं, उसको नोट कर लो। अब आपने कॉन्सेप्ट बिल्ड कर लिया, अब आपने क्या कर लिया कि आपको हर चैप्टर का, हर चैप्टर का हर क्वेश्चन का करने का तरीका पता चल गया। अगर आपको ये पता चल गया तो उसके बाद अब आप आ जाओ प्रैक्टिस पे। प्रैक्टिस के लिए मैंने आपको बताया था या तो आप यूट्यूब से प्रैक्टिस कर लो, वरना बुक के लिए मैंने आपको प्रैक्टिस कर ली या फिर यूट्यूब से प्रैक्टिस कर लिया। अब आपको करना क्या है, अब आपको फाइनल टच देना है। क्या करना है उसमें, मॉक्स लगाने हैं और जो भी आपने पढ़ा है, जब भी आप बुक को, इस बुक को लगाओगे उसमें टिक करो ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, रिवाइज करना बहुत ज़रूरी है। तो जो आपने पढ़ा है उसका रिवीजन करो और फिर मॉक्स लगाओ, और इस तरह से अपनी आप मैथ्स को इम्प्रूव कर सकते हो। चलो।